क्या करो, अब कितने दिन में एसा ही रहूंगी, पापा भी सोच रहूंगी कि यसी तो क्या बात हो गए, मुझे पापा को बता देना चाहिए, और एक ना एक दिन नहीं बताऊंगी तो बता चली जाएगा, बताना ही पड़ेगा पापा को. झाल पापा, यह सब क्या है बेटा, पापा, पापा, वो, अरे बेटा, राहूल ने हमारे साथ इतना बड़ा दोखा किया, और तू बताती तक नहीं मुझे, अरे बेटा, तू अंदर-अंदर ही सहती रही. पापा, कैसे बता थी मैं आपको, कि राहूल और उसके परिवार ने हमारे साथ इतना बड़ा दोखा किया. तू चिंता ने कर बिटा, राहूल ने हमारे साथ इतना बड़ा दोखा किया, अच्छा नहीं किया. हम उसको छोड़ेंगे नहीं. हम आज ही इसके उपर पोलिस कंप्लेंट करवाएंगे. उसको छोड़ेंगे नहीं. पेटा, तू चिंता बद करना. नहीं पापा, मैं पोलिस कंप्लेंट करना नहीं चाहती. मैं कुछ भी करना नहीं चाहती. मैंने उनको बहुत समझाया. मैंने उनको बहुत प्यार देने की कोशेश भी की. लेकिन शायद, शायद मेरी किस्मत में ही कमी थी. और मेरे प्यार में भी. कि मुझे ये दिन देखना पड़ा. लेकिन बापा, मैं कुछ भी करना नहीं चाहती, मैं पॉलिस कंप्लेन नहीं करना चाहती मैं उनको सजा नहीं दिला सकती, क्योंकि मैं उनको प्यार करती हूँ और बापा, बस आप मेरी इतनी बात मानिये हमारा डिवोस करवा दिजिये मैं उनको डिवोस दे के आजाद करना चाहती हूं ठेक है बेटा लेकिन मेरे एक बात मानतू मुझे एक बार राहुल को समझाने का मौका दे शायद कोई रास्ता निकल जाए बेटा एक मौका दे मुझे बेटा लेकिन बापा वो नहीं समझेंगे मुझे पता है वो आपकी बात भी नहीं मानेंगे मैं जानती हूं उनको वो किसी की नहीं सुनते लेकिन बेटा मेरे मन की तसली के लिए भी मुझे एक मौका दे शायद कोई अच्छा परिना मिल सकता है ठीक है अगर आपकी यही इच्छा है तो आप यह भी कर लीजिए लेकिन बस आप उनको किसी भी बात का फोर्स मत करना ठीक है बेटा ठीक है कैसे बताओ पापा एक साल साथ में रहने के बात भी राहूल ने एक भी बार मेरे सामने नहीं देखा चाहे में कितनी सजलू कितनी सवर लू कितना ही अच्छा खाना बना के दे दू उनके कितनी सेवा कर लू उन्होंने मुझे आज तक अपनी पतनी के रुप में स्विकारा ही नहीं वो इंसान आपके कहने पर कैसे मान सकता है हा राहूल कहा पहे है तू हा हा स्टेशन के बास है न हा तो तू कर पर आजा हरे मुझे बात करनी है तुछ से तू आजा जितना हो सके इतना जल्दी आजा हा में वेट करता हूं तेरा हा यह सब क्या है राहूल यह सब क्या है राहूल लेकेन यह सच्चा है शादी से पहले बतानी चाहिए ना एक साल के बात बता रहे हो दरहसल बात यह है कि यह शादी मेरी माँ की जित थी उनके कहने पर मैंने यह शादी किये मेरी माँ को लगता था कि अगर मेरी यह के साथ शादी करके रहूंगा तो मैं ठीक हो जाओंगा पर मुझे नहीं लगता कि मैं अपने आपको बदल पाऊंगा मैं यही चाहता हूँ कि तुम मुझे भूल जाओ आज के बाद हम साथ में नहीं रहेंगे और हारिया हो सके तो मुझे माप कर देना मेरी बेटी की जिंदिगी बरबाद करके कह रहा है मुझे माप कर देना हरतु ना मर्द था तो शादी से पहले बता देना चाहिए था क्यों बरबाद की मेरी बेटी की जिंदिगी मैं तुझा छोड़ूंगा नहीं पाबा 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 छोड़ो उनको उनके साथ लड़ाय करके क्या मतलब और जैसे भी है यह तो मेरे पती छोड़ो पापा कोई मतलब ही नहीं है इंसारी बातों का और राहुल मेरे गेवोस पेपर तयार करवा दिये खल तुम वकिल के ओफिस पे आके साइन कर देना स्रिया मैंने तुम्हारे साथ बहुत किया है उस सबे तो प्लीज मुझे मुझे माफ कर देना लेकिन मैं मजबूर था मैंने पूरी ट्राई कि कई डॉक्टर्स को भी दिखाया मैंने लेकिन कुछ फर्पनी पड़ा मेरे अंदर तो मुझे माफ कर देना कोई बात ने शायद मेरी किसमत को यही मन्जूर था लेकिन राहुल अगर आपमे ऐसे कमी थी तो आपको शादे ही नहीं करनी चाहिए थी आपकी मजबुरी में तो आपने मेरी ही जिन की खराब कर दी लेकिन खेरो अब इन सारी बातों का कोई मतलब भी नहीं है आपकल वकिल की ओफिस पे आजाना और डिवोस पेपर साइन कर देना जा सकता है तू तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा कि ये जैसे स्टोरी में आपने देखा कि काफी बार ऐसा होता है कि शादी में दोखा होता है रिजन चाहे कोई भी हो काफी बार ये भी रहता है कि शादी करने के टाइम पे जब लड़का देखने के लिए आता है अपने परिवार के साथ तब उसकी इंकम जो बताता है वैसे इंकम नहीं होती काफी बार ऐसे भी किससे हमने न्यूस पेपर में और सारी जगा पे देखे है कि घर भी होता है रेंट वाला और वो बोलते है कि हमारे खुद का गर है एसी बहुत सारी हिस्ट्री उसकी बाद में पता चलती है शादी के बाद लेकिन यहाँ पर कुछ बात अलग ही थी और यह जो स्टोरी है वो थोड़ी रियल स्टोरी पे है हमारे मेरी एक दोस्ती है जिसके साथ ही पूरा जो आपने किस्ता देखा वो बन चुका है कि उसका जो हस्बन है वो नामर्द रहता है और अपनी फैमिली की टोर्चर की वज़े से और मजबूरी में आके वो शादी कर लेता है फिर अपनी बीवी को नहीं रख पाता सही से और बाद में पता चलता है कि और परदाफाश होता है कि यह जो नामर्द है तो यह पूरी जो स्टोरी आपने देखी वो एक्चुल में हो चुकी है और इसलिए हमने बनाई है यह मैसेज जो है खास उन लोगों के लिए है मेरे वीवर्स के लिए तो है ही कि आप अपनी लाइफ किसी के साथ अगर बिताने का फेसला करो तो उसके पहले देख लेना तपास कर लेना कि सही मान्य में यह क्या है और क्या नहीं लेकिन यहाँ पर खास जो मेरा मैसेज उन लोगों के लिए है कि जिसकी लाइफ में अभी यह प्राब्लेम चल रही है तो ऐसी बहुत सारी शॉट फिल्म्स आपने देखी होगी बहुत सारी वेब सिरीज आपने देखी होगी और यह रियल में भी होता है अगर आपके अंदर भी ऐसी कुछ कमिया है तो आप खुल के अपने परिवार के साथ उसके लिए डिसकस कीजिए बात शेयर कीजिए ना कि आप मजबूरी में आके और टोर्चर में आके किसी और के साथ शादी करके उसकी भी लाइफ खराब करे क्योंकि कोई भी सच्चा इचीपी नहीं रहती एक ना एक दिन तो वो सामने आही जाती है तो क्यों ना हम किसी की लाइफ खराब केरने से पहले ही इस बात को परिवार के साथ शेयर करके उनको हमारी जो भी भावना है जो भी प्राब्लेम है उसको समझाए और अगर ऐसी फैमिली भी है कि जिसके घर में ऐसा कोई लड़का या लड़की है तो उसकी फैमिली को भी उनकोंडेस्टेंडिंग करना चाहिए क्योंकि ये जो नैचरली प्राब्लेम है उसका सॉल्यूशन उसके पास भी नहीं है तो वो बंदा या वो बंदी कुछ भी नहीं कर सकते तो हमारे पास एक ही बात रहती है कि हम वो जैसे भी है उसको स्विकार करें तो गाइज अगर आप में भी ऐसी प्राब्लेम है तो प्लीज अपनी फैमिली के साथ उसको जरूर शेयर करना और मेरे आसपास है से काफी सारे लोग मैंने देखे हुए है कि जिसमें ये प्राब्लेम होती है लेकिन वो छिपाके रखते हैं वो बताते नहीं है लेकिन इससे कोई भी सॉल्यूशन नहीं होता तो कहते हैं कि बात करने से ही बात बनती है तो अगर आपको भी ऐसी कोई प्राब्लेम है तो प्लीज बात किजिए तैंक्यू